क्लास करने के बाद ऐसा नहीं होता कभी कि तुमने क्लास खतम की और अगले दिन फिर मूठा के आ गए घर पर पढ़ना होता है रिवीजन करना होता है नोट्स बनाने होते हैं करते हो नहीं करते जरूरी वाई करना फिर फॉर सिब क्लास का डिवरेशन ही सब कुछ नहीं है हाँ क्लास में अगर आपने बहुत अच्छे से एक्टिव होके समझ ली चीज है तो आपका रिवीजन में कम टाइम लगेगा इसका वाला यह नहीं कि आप रिवीजन ना करो भाई रिवाइस करना ही पड़ेगा और यह ड्रॉपर वाले बच्चे हो तो कॉंटेंट ज्यादा डिलीवर ही होगा क्योंकि हमको एक साल में दो साल का कराना है तो तो तुम्हें ऐसा लगेगा कि सर बहुत सारा चल रहा है लगेगा भाई सबको लगता है तो इसका यह नहीं है कि तुम पढ़न ही बंद कि यह बहुत जाहदा देख गया सर तरह कोफिस्ट 강ラ childish कि रहे हैं के मिस्टर कि रहे हैं बायों भी बढ़ रहे हैं पिर hi rangka öl्सना करना होता है ना वह सब कुछ नहीं देखना वह अनाधंद मेनळत करता थे वह बहुत सारो एक्जामपल है वह इसे अभी आप जे सेलेक्ट हुआ ना जिसको नहीं पढ़ना है न वो दस बहाने डूण लेता है मेहनत करनी पड़ेगी भाई सेलेक्ट होना है तो इसका कोई अल्टरनेट नहीं है आप सोचो कि हम तो बस पेपर देने जाएंगे और उस दिन तो उपर वाला बोलेगा वही है इसका फस्ट का यांसर है सेकेंड का यारी कोई आसान काम नहीं है जो लोग जो काम तुम लोग कर रहे हो वह बहुत मुश्किल काम है और यह सोचो कि तुम्हें इसका मौका मिला और मौका मिला है दिखाओ लोगों को यही तो करतव होता है भाई दिखाने का अज़ए कोई कैसे मानेगा कि तुम बहुत बड़ी इंसान हो या गुद्वी हो तुम तुम्हारे उपर कैसे भरुसा करेगा वही माल लो तुमको क बिना सेलेक्शन के तुम्हें तुम्हें कुई डॉक्त नहीं है लेकिन तुम्हें सेलेक्ट कैसे होना है पढ़के बिना पढ़े किसी का सेलेक्शन नहीं होता है कि आदे से ज्ञादा जनता जो है इसी चक्र में ही है कि सर एक तो क्या आया ना बहुत कंप्लेन जनता की बहुत तर बैकलॉग हो रहा है अरे भाई तुम्हारा पढ़ा हो कैसे जाता है तरम नहीं आती तुम्हें अपने ऊपर ही कैसे कोई बीमार पढ़का वो समझ में आता है लेकिन तुम पढ़ते नहीं हो और सब्सक्राइब करने पड़ेगी तदियों से यही परंपरा चली आ रही है बिना मेहनत कुछ नहीं